हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? प्राचीन भारत की हमने पूरी सीरीज खत्म कर दी। अब हमारी जो सीरीज चलेगी, अब वो हमारी सीरीज चलेगी किस चीज़ की? अब वो हमारी सीरीज चलेगी बेटा मध्यकालीन भारत की। मध्यकालीन भारत को अंग्रेजी में मिडिवल इंडियन हिस्ट्री बोलते हैं। इसको अगर आप देखेंगे तो अरब, तुर्क, अफगानी इन्हीं का काल माना गया है। यहाँ पर यही तीन ऐसे हैं जिनके काल पे यहाँ सारे कार्य हुए हैं। तो अरबों को सातवीं शताब्दी में एक शक्तिशाली राज्य के रूप में उदय हुए, जो भारत सहित विश्व के अनेक देशों पर अपना प्रभाव छोड़ा। और अरबों ने भारत के आक्रमण के बारे में पूरी जानकारी बिलादूरी कृत किताब फुदुल अल बलदान में मिलती है। अरब पहले मुसलमान आक्रमणकारी थे जिन्होंने भारत पर आक्रमण किया। सबसे पहला मुस्लिम आक्रमणकारी जो भारत में आया वो था मोहम्मद बिन कासिम, जो यहाँ पर लिखा हुआ है। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर सफल आक्रमण किया। सबसे पहले उसने थट्टा के पास देवबल बंदरगाह को अधीन करना चाहता था। अरब के विरुद्ध भारतीयों की असफलता का कारण सिंध के शासक दाहिर की अक्षमता थी। अरबों ने चिकित्सा, दर्शन शास्त्र, नसर शास्त्र, गणित और शासन प्रबंधन की शिक्षा भारतीयों से ली। अरब ने सिंध में ऊँट पालना, खजूर की खेती प्रचलित की। अरबों ने दिरहम नामक सिक्कों को सिंध में चलाया। अरब आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम ने सिंधवासियों से जजिया नामक कर को सबसे पहले वसूलना प्रारंभ किया। अब बेटा यहाँ पर क्या, अरब विद्वान भारत से बगदाद के साथ बगदाद दो पुस्तकें ले गए, एक ब्रह्मगुप्त का ब्रह्म सिद्धांत और दूसरा खंड खाद्य। ये दोनों पुस्तकें जो थी जिन्होंने अरेबिक नंबर बाद में दिए। भारत में तुर्की आक्रमण की बात करेंगे तो अरबों के बाद भारत में बेटा तुर्कियों ने आक्रमण किया। अल्तबगीन का पुत्र था सुबुक्तगीन, प्रथम तुर्की शासक था जिसने भारत पर आक्रमण किया। हिंदू शाही शासक जयपाल के राज्य में इसने आक्रमण किया, उसे पराजित किया। सुबुद्दीन की विजय से उत्साहित होकर महमूद गजनवी ने 1009 से 1027 तक भारत पर 17 बार आक्रमण किए। बगदाद के खलीफा हर कादिर विल्लाह ने उसे यमीन उद्दौला और आमीन उल मिल्हा की उपाधि दी थी और कहा जाता है इसी अवसरों से भारत में प्रत्येक वर्ष आक्रमण करने की शपथ ली थी। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये लोग क्या कह रहे हैं, एक कस्में खा रहे हैं कि भैया हम प्रतिवर्ष भारत पर आक्रमण करेंगे। अब इसके बाद क्या होता है, <clears throat> इसके बाद बेटा महमूद ने जब भारत पर आक्रमण किया तो मुल्तान सिंध में, मुल्तान सिंध के साथ क्या हुआ, ठीक है। इसके बाद जब ये था तो भाई जब इन्होंने पहली बार शासन किया और आक्रमण किया तो क्या हुआ, जब महमूद ने पहली बार शासन किया तो आक्रमण के समय मुल्तान सिंध में मुसलमानी राज्य उत्तर पश्चिम भाग में हिंदू शाही शासक जयपाल बैठे थे। उस समय कश्मीर में ब्राह्मण वंश का राज्य था और वहां की शासिका दिद्दा थी। कन्नौज पर प्रतिहार वंश का शासक था, वहां का शासक राज्यपाल था। बंगाल में पाल वंश का शासक था, वहां का शासक महिपाल था।
महमूद ने प्रथम आक्रमण 1001 में हिंदू शाही शासक जयपाल के खिलाफ किया। दूसरा महत्वपूर्ण मुल्तान पर हुआ, जहाँ सिया सांप्रदायिक कट्टरपंथी अब्दुल फतेह फाउद थे। मुल्तान पर दूसरी बार महमूद ने 1010 1010 से 1011 में शासन किया आक्रमण किया। महमूद गजनवी सर्वाधिक उल्लेखनीय आक्रमण गुजरात के समुद्र तट पर सोमनाथ का मंदिर था। वहां पे उस समय उसका शासक कौन था? भीम प्रथम हुआ करता था। अब इसके बाद देखिए, महमूद गजनवी का अंतिम युद्ध 1027 में जाटों के साथ हुआ। महमूद ने एक गठित सेना तथा उसकी कमान तिलक नामक हिंदू सेना के हाथ में छोड़ी और महमूद के दरबार में अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी जैसे विद्वान थे। अलबरूनी महमूद के आक्रमण के समय भारत आया था, जिसकी प्रसिद्ध पुस्तक किताबुल हिंद तत्कालिक इतिहास जानने का स्रोत है। महमूद का प्रमुख उद्देश्य भारत की संपत्ति को लूटना था। पंजाब मुल्तान पे तुर्कों के साथ स्थायी अधिकार करना था। महमूद गजनवी के आक्रमणों की अगर बात करें बेटा, तो इसके आक्रमण कैसे थे, अब आइए इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो महमूद गजनवी के आक्रमणों की बात करेंगे तो ये बेटा ग्राफ आपके सामने आएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी थोड़ी बहुत। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कहाँ से कैसे आए। पहली बार हिंदू शासक, फिर हिंदू शाही जयपाल, फिर विजय राय, फिर सुखपाल, फिर आनंदपाल, फिर अज्ञात शासक के साथ, फिर सुखपाल, फिर राजा राम, संग्राम लोहार, प्रतिहार, राज्यपाल, ठीक है, राज्यपाल तक ये लोग पहुंच चुके थे। तो ये क्या है, ये सारे अटैक थे जो इन्होंने किए। उसके बाद कश्मीर, फिर कालिंजर, फिर सोमनाथ, इसके बाद गौरी वंश आता है। गौरी वंश जो है, महमूद महमूद गजनवी के बाद मोहम्मद गौरी भारत पर आक्रमण करने का प्लान करता है और मोहम्मद गौरी ही है जिसने भारत पर स्थायित्व शासन की स्थापना की। तो गौरी वंश की बात करेंगे, आरंभ में गौरी गजनी के अधीन था। गौरी साम्राज्य का आधार उत्तर पश्चिम अफगानिस्तान था। मोहम्मद गौरी सश बनी वंश के थे। मोहम्मद गौरी का प्रथम आक्रमण 1075 में मुल्तान पर हुआ और 78 में गौरी ने गुजरात पर आक्रमण किया, परंतु मूलजात द्वितीय ने उसे बुरी तरह हरा दिया और मोहम्मद गौरी की पहली पराजय थी। इसके बाद 1191 में पृथ्वीराज चौहान से हारा। तराइन के युद्ध के बाद उसने सेकंड युद्ध जीता और भारत में एक तुर्की राज्य की स्थापना की। मोहम्मद गौरी के सिक्कों के एक ओर कलिमा खुदा रहता था, दूसरी ओर लक्ष्मी की आकृति अंकित रहती थी। दो हजार बारह सौ छह में इनकी मृत्यु होती है और भारत में गुलाम वंश की नींव डालते हैं कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक। और यहां से क्या स्टार्ट हो जाएगा? दिल्ली सल्तनत की नींव। तो जब हम बेटा अगला लेक्चर पढ़ेंगे तो वहां पर क्या आ जाएगा आपके लिए? वहां पर आपके लिए आ जाएगा दिल्ली सल्तनत। तो हम क्या स्टार्ट करेंगे? दिल्ली सल्तनत।